असलावलकूम और रुफ्यू स्पीके में खुशामदीद मेरा नाम अमीर है और हमारी आज की विडियो गेमर्स के नाम दोस्तों मैं आज बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज हम कर रहे हैं एसूस रोग फोन 2 की अन्बॉक्सिंग इस वक्त आम तोर पर समझा जाता है कि दुनिया का बेस्ट गेमिंग फोन है इसके बिल्कुल धरते हिला देने वाले स्पेक्स हैं हमारा आज का रोग फोन 2 10 सेंट एडिशन है जो के चाइना से आया है इसका एक ग्लोबल एडिशन भी आता है और हम इन दोनों में डिफरेंसिस की बात करेंगे वीडियो में आगे चलके वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपने दोस्सिपतल हसने नश्मल का शुक्रिया दा करना चाहता हूँ कि उसने मुझे ये फोन अरेंज करके दिया और उसके पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है अगर प्राइसिंग की बात कर ली जाए तो टेंसेंट एडिशन इस वक्सरिफ चाइना में अवेलिबल है और इसकी प्राइस तक्रीबं 5-600 डॉलर है जबके ग्लोबल एडिशन तक्रीबं 900-1000 डॉलर का मिल रहा है अगर कलर्स की बात करें तो यह फोन दो फिनिश्ज में आता है मैट ब्लाइक और हमारा आज का डिवाइस ग्लॉसी ब्लाइक और अगर इंटर्नल्स की बात की जाए तो टेंसेंट एडिशन 8GB RAM और 128GB बिल्ट इन स्टोरेज के साथ आता है अगर आप मारा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर लें और हम अब इंस्टेग्राम पे भी हैं तो रिव्यूज अंडरिस्कोर पीके को फॉलो करें तो दोस्तों पहले चलके लिड उतारते हैं सबसे उपर ये फोल्डर है जिस पर आर ओ जी यानिकर रोग इंबोस्ट है बाद वे रोग का मतलब है रिपब्लिक ओफ गेमर्स इस फोल्डर में एक सिमेज अक्टर टूल है कुछ यूजर मैनियूल्स है और ये हार्ड शेल प्लास्टिक का केस है और दोस्तों ये रहा वो बीस्ट जिसका हम सबने इतना चर्चा सुना है लेकिन इसे देखने से पहले बॉक्स के बागी कॉंटेंट्स देख लेते है टेंसेंट एडिशन के साथ एक 18 वाट की पावर परकाती है जबके ग्लोबल वर्जिन 30 वाट के फास्ट चर्जर के साथ आता है और साथ में एक USB-C केबल है अब चलके हैंडसेट को उन्रैप करते हैं और देखते हैं कि ये फोन है कैसा अगर डिजाइन की बात करें तो रोग फोन 2 का लुक बहुत ही प्रोवाकरिटिव और गेमर टाइप का है अगर आपने गेमिंग माउस देखें हैं या कीबोर्ड देखें हैं तो आपको पता होगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ जियोमेट्रिक पैटर्न वाली डिजाइन ये लाइन जिसमें और अगलो टाइप के रेंबो कलर्स आते हैं और बीच में ये रोग का एंबलेम जिसमें एक आरजिवी लाइट भी है ये फोन सिर्फ एक गेमर फोन नहीं है बलके अनपॉलिजेटिकली शोदा गेमर फोन है और इसका ये स्टाइल सबके लिए तो नहीं है वर आई लव इट इस फोन की बिल्ड ग्लास और मेटल की है और आगे वाली तरफ गुरिला ग्लास 6 है पावर और वॉल्यूम कीज राइट हैंड साइट पे हैं और साथ में रोग फोन 2 में एर ट्रिगर्स भी हैं जिनने गेमर्स खुद कन्फिगर कर सकते हैं अपनी गेम्स के साथ बॉटम पे एक USB-C पोर्ट है और एक हेटफोन जैक भी है लेफ्ट साइट पे ये एकस्पैंशन पोर्ट है जिसमें एक USB-C पोर्ट है और एक कस्टम पोर्ट है अब अगर बैक पे देखें हैं तो राइट साइट पे ये कॉपर का हीट सिंक है ये बेसिकली गेमिंग करते हुए रोग फोन 2 को कूल रखता है दोस्तो रोग फोन 2 में कोई dust and water resistance नहीं है और इसकी एक वज़ा ये heat sink भी है क्योंकि ये directly सारे components को हवा लगने देता है जिसकी वज़ा से अगर इसमें पानी जाएगा तो obviously उन components में पानी लग जाएगा और जिसकी आपको पहले बताया है बीच में ये रोग का लोगो है जो के एक RGB light भी है फोन साइज में काफी बड़ा है इन फाक्ट ये मेरे Samsung Note 9 से भी थोड़ा लंबा है और फोन का weight भी काफी है तकरीवन 240 ग्राम तो दोस्तों ये तो हो गई body और design अब चलके बात कर लेते हैं कुछ specifications की जहां ये phone चलता नहीं बलके दोड़ता है Rogue Phone 2 में Qualcomm का Snapdragon 855 Plus processor लगा गया है जिसकी clock speeds Snapdragon 855 से थोड़ी सी ज्यादा होती है साथ में Adreno 640 GPU है इसकी भी clock speed standard Adreno 640 से थोड़ी सी बढ़ा दी गई है RAM की बात की जाए तो जैसे आपको पहले बताया था 10 cent edition में 8 GB RAM आती है जबके global edition में 12 GB RAM आती है सारी DDR4 RAM है और अगर built-in storage की बात की जाए तो 10 cent edition में 128 U built-in storage जबके global edition में 256 GB से लेकर 1 TB तक की UFS 3.0 storage है यह वो ही storage है जो हमने OnePlus 7 Pro और Note 10 लाइनप में भी देखी है और यह पिछली generation से ज़्यादा तेज़ चलती है साथ में phone में 6000 milion power की बड़ी battery लगाई गई है और मैंने आज तक जितने phones इस्तमाल किये हैं उनमें यह battery size सबसे ज़्यादा बड़ी है और इस बड़ी battery से आप बहुत ही उम्दा battery life expect कर सकते हैं charging speed की बात की जाए तो 10 cent edition के साथ 18 watt का fast charger आता है जबके global edition के साथ 30 watt का fast charger आता है और दोस्तों यह वो ही speed है जिस पर OnePlus की warp charging चलती है Rogue phone 2 Android 9.0 Pi के साथ ship होता है और 10 cent version में Rogue UI लगी हुई है जो के heavy gamer type UI है जबके global version में आपको select करने का option मिलता है Rogue UI या पर stock Android जैसी Zen UI और साथ-साथ phone में कुछ gamer specific features भी है जैसे के armory crate, x performance mode और game genie तो अगर expansion की बात की जाए तो Rogue phone 2 में कोई SD card support तो नहीं है लेकिन इस phone में dual sim support है और आप 2 4G capable nano sims एक साथ लगा सकते हैं साथ में phone में एक in display fingerprint sensor है जो optical technology पे चलता है और अगर speakers की बात की जाए तो इस phone में dual front facing stereo speakers लगाए गए है और अगर आपको लगा कि बस इधर ही बात खत्म हो जाती है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है अब बात कर लेते हैं display की रोग phone 2 में ये 6.59 inches का AMOLED display है जिसका resolution full HD 2340 by 1080 है और pixel density 390 ppi है लेकिन दोस्तों ये कोई मामूली display नहीं है ये display specifically gamers के लिए बनाया गया है सबसे पहली बात है कि इसका refresh rate 60 Hz नहीं, 90 Hz भी नहीं, move over OnePlus 120 Hz है यानि कि एक second में इसकी screen 120 मरतबा refresh होती है इसके साथ-साथ इसकी screen का response time 1 millisecond है जो के आप pro gaming monitors में देखते हैं साथ-साथ अगर touch detection की बात की जाए तो उसका refresh rate 240 Hz है और इसके display की वज़ा से phone overall बहुती ज़्यादा snappy, smooth और responsive फील होता है मैंने इसको इसको इस्तमाल करने में बहुती enjoy किया है दोस्तों, Rogue Phone 2 के बारे में आपके जो खयाल आते हैं मुझसे comment section में नीचे जरूर share कीज़ेगा मैं जाना चाता हूँ कि आप इस phone के बारे में क्या सोचते है तोस्तों, आप बात कर लेते हैं camera की, लेकिन एक बात का खयाल रहे कि ये phone कोई भी इसके camera की वज़ा से नहीं खरीदेगा तो आप एक अच्छा camera ना expect करें बैक पे एक dual camera setup है, जिसमें एक 48MP का F1.8 aperture वाला wide angle lens है और एक 13MP का F2.4 aperture वाला ultra wide lens है आगे वाली तरफ एक 24MP का F2.2 aperture वाला selfie shooter है तोस्तों, अगर final thoughts की बात की जाए, तो यकीन ये phone हर किसी के लिए नहीं है अगर आपको एक minimalistic या clean किसम का aesthetic पसंद है तो ये phone आपके लिए बिलकुल भी नहीं है ये phone specifically geared है gamers के लिए और वो भी serious किसम के gamers के लिए और इसका जो design aesthetic है वो भी बहुत gamer के जैसा बनाए गया है RGB, रंग बरंगी, शोदा style, geometric patterns अगर आप एक gamer है और एक serious किसम के gamer है तो मेरे इसाब से rogue phone 2 इस वक्त दुनिया का best gaming phone है beast internals, तबाही display, huge battery और सौफ इज़ती gamer aesthetic you cannot go wrong with it इस वीडियो में इतना ही उमीद आपको वीडियो पसंद आई होगी once again, thank you सिब्तुलहसनेन for making this happen हमेशा की तरह वीडियो को like करना और अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूलेगा इंशाला आप से मुलाकात होगी अगली वीडियो में, अलाहाफिस